कहीं पे भी प्राइस ने इसके ऊपर क्लोज नहीं दिया है, ये डबल टॉप बनने के बाद किया है। फिर यहाँ पर इसमें शॉर्ट करने का मेरे पास और एक छोटी सी ट्रिक है। वो ट्रिक क्या है? आरएसआई जो है 70 के नीचे आ गई है। Do I have to tell you, ये 74.66 था और इस कैंडल का लो टूटते ही 70 के नीचे। बेस्ट trade वही है मेरे लिए जो इसके ऊपर बंद हो, तो हम आगे की strategy करके जाएं। सपोर्ट पे हैमर, मैं कॉल ऑप्शन का एक छोटा सा रिस्क ले सकती हूँ। नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ Jyoti Budhia और आज का मेरा टॉपिक है demand zone, supply zone. इसे हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस भी कहते हैं, सपोर्ट जोन और रेजिस्टेंस जोन। एक होता है सपोर्ट और रेजिस्टेंस पॉइंट और एक होता है जोन। जोन इसलिए कि वो उस लेवल पे आके वापस से घूम जाता है, एक बार, दो बार। दो बार तो कॉमन है, तीन चार बार अगर हो जाए तो और भी अच्छा है, लेकिन दो बार में भी पता चल जाता है। ऐसा है कि यहाँ पे एक रेंज बनती है, ये होती है सप्लाई और रेजिस्टेंस जोन, और ये है यहाँ पर नीचे बनती है demand और सपोर्ट जोन। कभी आप मेरे से सपोर्ट जोन सुनेंगे, कभी demand जोन सुनेंगे, कभी रेजिस्टेंस या सप्लाई, क्योंकि ज़्यादा आदत तो हमें रेजिस्टेंस और सपोर्ट बोलने की ही है, तो इसलिए अगर कहीं पे demand की जगह सपोर्ट निकल जाए तो समझिएगा वो demand जोन की बात कर रही हूँ। तो हम क्या करते हैं कि let us से यहाँ पे कोई एक ग्रीन कैंडल है, ग्रीन कैंडल demand की होती है क्योंकि वहाँ से प्राइस ऊपर गया हुआ रहता है, तो उसके हाई और लो का एक जोन बना लेते हैं और स्टॉप लॉस इसके नीचे अगर कोई कैंडल क्लोज हो गई तो वो हमारे लिए स्टॉप लॉस होगा, और प्राइस जो है इसके अंदर मूव करते करते ऐसे ऊपर चली जाती है, वापस नीचे आती है, फिर इसी लेवल में घूमती है, फिर ऊपर जाती है। अगर मान लो हम फिर से यहाँ पे ही लेते हैं कहीं पर, तो ये हमारा स्टॉप लॉस होगा। बिना स्टॉप लॉस के कभी भी trade मत करिएगा। सेम वे यहाँ पे एक रेड कैंडल होगी जिसके हाई और लो को हम मार्क करेंगे और वो एक जोन होगा। मतलब जब भी उस लेवल के अंदर आता है, जब भी उस रेट के पास में आता है, कोई भी स्क्रिप हो, इंडेक्स हो, तो हमने देखा है कि वहाँ पे सेलिंग आती है, तो उसको हम ये कहते हैं कि सप्लाई भी आती है, वो एक रेजिस्टेंस लेवल भी है। तो वो एक जोन जो होता है उसके अंदर प्राइस चलती है, फिर नीचे जाती है, फिर ऊपर आती है, फिर टिकी रहती है, फिर नीचे जाती है, फिर ऊपर।
तो स्टॉप लॉस जो रहेगा हर बार इस जोन के बाहर अगर क्लोज आ गया तो वो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और इसके नीचे हम और भी पोजीशन ऐड कर सकते हैं। तो इसी चीज़ को चलिए हम चार्ट पर देखते हैं। अब अगर हम देखें तो ये एक टॉप दिख रहा है इस स्टॉक का, इसके बाद वापस ये डबल टॉप यहीं बन गया। तो हम एक जोन बना देते हैं इसे, ये इसका हाई, ये इसका लो और ये एक रेक्टेंगल हम बना के आगे तक एक्सटेंड कर देंगे कि जब भी आएगा वहाँ तक हम इसे देखेंगे, राइट। तो हमने हाई और लो का जोन बना दिया। ये ऐसे ही रखेंगे हम जब तक इसके ऊपर ब्रेक ना दे। अगर प्राइस आगे एक्सटेंड हो गया तो हम इसे भी आगे एक्सटेंड कर देते हैं। तो आप देख रहे होंगे कि कहीं पे भी प्राइस ने इसके ऊपर क्लोज नहीं दिया है, ये डबल टॉप बनने के बाद किया है। फिर यहाँ पर ये भी एक टाइप का जोन में जोन मिल गया, देखिए। लेकिन हमारा बेस्ट कौन सा रहेगा, ये रहेगा, क्योंकि हमने जो स्टार्टिंग में ड्रॉ किया है मैं उस पर भरोसा करती हूँ। नीचे है कोई टेंशन नहीं, बिकॉज शॉर्ट तो मैं करना ही चाहती हूँ। मेरा स्टॉप लॉस ये रहेगा। तो जब भी ये जोन के पास आता है, जोन के अंदर आता है, जोन के ऊपर आता है, तो मैं इसमें शॉर्ट कर सकती हूँ। अब इसमें शॉर्ट करने का मेरे पास और एक छोटी सी ट्रिक है। वो ट्रिक क्या है,
सभी लोगों के रिक्वेस्ट के बाद Jyoti Mam फाइनली रेडी है to conduct a mentorship program for all the candidates who been watching and learning from her videos. ये मेंटरशिप प्रोग्राम में हम प्रॉफिट मेकिंग ट्रेडिंग सेटअप्स के बारे में डिस्कस करेंगे और उन्हें साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करेंगे। ये एक बहुत ही डिटेल प्रोग्राम है, इसलिए आप इसके बारे में और जानने के लिए दिए गए लिंक पे जा सकते हैं और जान सकते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ कवर करेंगे। So hurry up guys before someone else grabs your seat.
चलिए मुझे तो नहीं पता कि भाई इसको ब्रेक करने के बाद करूं, मन तो करता है यहाँ पे कर दूं, क्या कहते हो, यहाँ पे करना चाहिए मुझे ट्रेड? स्टॉप लॉस इसके ऊपर है, बट थोड़ा सा कंफर्मेशन। तो मैं दो डिग्री लोअर जाऊंगी। दो डिग्री मतलब मेरे लिए अगर मैं जैसे ये डेली का चार्ट देख रही हूँ, ये चार्ट पे यहाँ पे वन डी लिखा है, मतलब मैं डेली देख रही हूँ, तो मेरे जो डिग्रीज हैं वो है one hour, thirty minutes, fifteen minutes, ten minutes, five minute, उससे नीचे मैं जाना पसंद नहीं करती। तो, तो अगर मैं डेली देख रही हूँ, दो लेवल नीचे या दो डिग्री नीचे जो, तो आएगा वन आवर और उसके बाद थर्टी मिनट्स। और मुझे ढूंढना ना पड़े इसलिए मैं इस कैंडल पे एक वर्टिकल लाइन बना देती हूँ। तो जब मैं टू डिग्री लोअर जाऊंगी तो मुझे ये डेट और ये सब याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये थर्टी मिनट्स किया, मैं बताती हूँ वहाँ पे मुझे क्या चाहिए। यस, थर्टी मिनट्स में माय फ्रेंड्स आर एस आई सेवेंटी के नीचे आती है। अगर आरएसआई 70 के नीचे आती है दो डिग्री लोअर टाइम फ्रेम में, तो मैं इस trade को ले लूँगी with a stop loss of जो हमारा जोन है, जो बैंड है, उसके ऊपर का स्टॉप लॉस लगा के, राइट। दिख रहा है आरएसआई जो है वो 70 के नीचे दिख रहा है, आरएसआई जो है 70 के नीचे आ गई है। Do I have to tell you, ये 74.66 था और इस कैंडल का लो टूटते ही 70 के नीचे, और ये कैंडल जब क्लोज हुई ये वाली तो 61 था, तो काफ़ी अर्ली है ना, नहीं तो ये जोन टूटने के बाद मैं trade लूँ, उसके पहले मैंने थोड़ा सा एडवांस trade ले लिया तो मेरा trade थोड़ा सा बेटर हो जाता है। तो इस तरह से मैं Supply zone का भी यूज़ कर सकती हूँ। उसके बाद प्राइस आप खुद देख रहे हैं, तो क्या ये प्राइस अभी Demand जोन में आने की तैयारी में है? ये एक Demand जोन बन रहा है because ये एक सपोर्ट, फिर ये एक सपोर्ट, फिर ये एक सपोर्ट, ये भी एक सपोर्ट, ये सब लेवल चार सपोर्ट है, तो इसका मतलब ये एक Demand जोन है। तो यहाँ से इसका लो और इसका हाई लेके मैं एक जोन बना दूं, ओके। अभी प्राइस इसके ऊपर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे, लेकिन प्राइस इसके नीचे रहेगा तो मेरा वो स्टॉप लॉस हो जाएगा। ये सेकंड, यहाँ पर मान लो अगर मैंने बनाया है, या ये थर्ड, चलो हम यहाँ पे trade कर रहे हैं तो यहाँ पर मैंने बनाया है तो भी हमें ज़्यादा बेनिफिट नहीं हुआ, लेकिन trade मिला कि नहीं, तो चलिए इसको हम शिफ्ट करते हैं यहाँ पर और देखते हैं लोअर टाइम फ्रेम में क्या ये 30 के ऊपर आया है कि नहीं। जब मार्केट फॉल होता है तो आरएसआई 30 के नीचे चला जाता है, तो मैं इस तरह से इसको कंबाइन करती हूँ। सो व्हाट्स ए फ्रेंड्स, आ गया 30 के ऊपर आया, यही यहाँ पर भी है, लेकिन मुझे जोन के अंदर चाहिए, तो इसके लिए ये जोन में हटा दूं तो आपको और भी क्लैरिटी मिल जाएगी। ये है Demand जोन, इसके अंदर जब आता है आरएसआई भी 30 के आसपास आती है, तब can I buy it? Yes. और ये कैरी करूंगी या नहीं? नहीं। क्यों? क्योंकि इसने जोन के बाहर बंद नहीं किया, तो इंट्राडे तो हो ही गया, ठीक है। अब जब ये जोन के बाहर बंद करेगा तब मेरे लिए डिलीवरी होगी, जब तक ये जो जोन में रहेगा ये मेरे लिए डिलीवरी trade नहीं है। तो जब भी ये यहाँ पर आएगा मैं trade लूंगी। और ये एक और है, चलिए ये भी देखते हैं। इसके बाद यहाँ पर ग्रीन कैंडल दिखती है तो ऐसा होता है ना, आया 30 के नीचे, यहाँ भी आया, बट ये लाल कैंडल थी तो 30 के नीचे से ऊपर आया नहीं। डे की बिगनिंग में ही अगर वो 30 के ऊपर आता है या मिडिल वहीं से मतलब पॉजिटिव टर्न लेना चाहता है या, अ, Demand जोन के बॉटम पे है तो ट्राई कर सकते हैं, बट कोई खास प्रॉफिट नहीं मिला। Can I take it home? नहीं, क्योंकि जोन के बा-, ऊपर बंद नहीं किया है, बाहर ऊपर।
और फिर उसके बाद जो है स्टॉप लॉस दे दिया, अगर लिया भी है तो, नहीं लिया है तो बहुत अच्छी बात है। और ये अब इस जोन का फॉर टाइम बीइंग कोई वैल्यू नहीं रहता है। क्या हम वापस से Demand जोन के पास में हैं? यहाँ पर एक Demand जोन आ तो रही है, लेट अस सी कैसे। ठीक है, पहले वो दिखाते हैं। क्या ये हॉरिजॉन्टल लाइन बना सकती हूँ as a supports? Yes, 1 2 and it is expected to be here. R S I 30 के नीचे है, तो आर एस आई डेली में भी अगर 30 के नीचे है तो I will not take a trade, that is for sure. तो ये जो है हमारी कैंडल, इसके साथ में हम इसे Demand जोन में ले लेंगे, जो ग्रीन कैंडल बनी होती है उसी के साथ, चाहे वो छोटी हो या बड़ी। मतलब ये लेवल पे जब भी आया है तो अब ये जो है सेकंड में बना है, तो यहाँ पे trade मिला होगा, यहाँ पे मिला होगा, बट कैरी तो नहीं किया ना। वाई? बिकॉज ऊपर बंद नहीं किया, दूसरे दिन ऊपर ही खुला and all that. Best trade वही है मेरे लिए जो इसके ऊपर बंद हो, तो हम आगे की strategy करके जाएं। और बंद से ज़्यादा मुझे trade कैरी करने का मज़ा तब आएगा जब जोन के ऊपर बंद तो दे, प्लस यस्टरडे का जो हाई है या प्रीवियस डे का जो हाई है उसके ऊपर जाए, मतलब हायर हाई बनाए, तो मुझे बहुत मज़ा आएगा। एक आध स्क्रिप्ट और देखते हैं जो कि Demand जोन में है। फ्रेंड्स, आज मैं जब ये रिकॉर्ड कर रही थी तो काफ़ी स्क्रिप्ट्स Demand जोन में थी। उसमें से सबसे अच्छा जो मुझे लगा वो था nifty. Supply zone का एक और दिखाती हूँ मैं आप लोगों को, बहुत अच्छा trade था सिप्ला। ये देखिए मेरा ऑलरेडी मार्क किया हुआ है, राइट। ये सेकेंड टाइम ओपन हाई, पिछले कैंडल का लो नहीं तोड़ा और बाहर नहीं बंद किया, इसलिए trade कैरी नहीं हुआ। Otherwise just see this vertical line बनाओ, ये वर्टिकल लाइन बनाई, क्या करना है, 2 डिग्री लोअर 30 मिनट्स, आरएसआई 70 के नीचे आया, ये देखिए आरएसआई यहाँ था 70.33, और फिर उसके बाद एक तरह से नेगेटिव डाइवर्जेंस भी दे गया। और क्या चाहिए, हो गया काम मेरा। ओपन हाई तो है ही है, I can trade next day again open high. I don't know यहाँ पे क्या होगा, लेकिन जब ये वाला क्लोज आया कहाँ पर, जोन के बाहर, तो इसके लो के नीचे तो भाई अब तो नहीं छोड़ सकती ना। स्टॉप लॉस जोन के अंदर का stop loss, start and see the result, है ना मस्त। फ्रेंड्स, आज का दिन जब ये मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ तो मॉर्निंग से ही काफ़ी स्टॉक्स Demand जोन में थे। उसमें से एक जो मुझे मिला nifty, सबका फेवरेट, चलिए उसकी Demand जोन देखते हैं।
देखिए ऑलरेडी मार्क्ड है। फिर से आपको इसको दिखा देती हूँ मैंने कैसे मार्क किया है। पहले मैं हॉरिजॉन्टल लाइन बना दूँ जिससे आपको पता चल जाए कि हर बार इस लेवल पे सपोर्ट जैसा लिया है, वन टू, यहाँ पे क्लोज इसके नीचे नहीं है, थ्री। ओके, तो हम यहाँ पे जोन बना देंगे, ये हाई और ये लो को लेके, और इसको हम एक्सटेंड भी कर सकते हैं, आगे रख भी सकते हैं। फिर से कर रही हूँ तो देखिए ये जो है मुझे ये इसका हाई ये लो इसको लेके मैं एक्सटेंड कर देती हूँ और थोड़ा सा ठीक से बना देती हूँ। ये लीजिए यहाँ पे, फिर यहाँ पे तो अंदर बंद हुआ, आज स्टार्ट यहाँ से हुआ। अब इसके बाद देखना क्या है, इस trade को लेना चाहती थी तो 30 minutes, can you see RSI coming above 30। Simultaneously friends मुझे एक चीज़ जो मिला था वो था हैमर। सपोर्ट पे हैमर, मैं कॉल ऑप्शन का एक छोटा सा रिस्क ले सकती हूँ and I can continue this. See closes above the zone, इसका मतलब मैं इसे घर ले जा सकती हूँ। मेरी पूरी इच्छा थी कि मैं इसे घर ले जाऊँ, इसका बुल कॉल स्प्रेड भी बना के ले जा सकती थी, लेकिन कहीं ना कहीं जब मैंने ये देखा और खटका हुआ कि लास्ट में जो है ना साइडवेज हो गया, एक दो तीन, थर्टी मिनट्स मतलब डेढ़ घंटा, वन एंड हाफ आवर ये साइडवेज हो गया। और साइडवेज होके अगर मैं डे में जाके बत देखूं तो इसने कल का हाई नहीं तोड़ा। अगर कल का हाई टूट गया होता, हाँ बहुत बड़ी बाइंग आती तो शायद टूट भी जाता, बट फ्राइडे था और इसने कल का हाई नहीं तोड़ा, तो जाते जाते कॉल ऑप्शन जो मैंने 22,000 का एक सौ दस रुपये में लिया था वो 233 के आसपास निकाल दिया। एंड वन मोर थिंग, मुझे जब ये trade दिखा तो सोचा कि आप लोगों के लिए ये थोड़ा सा एक लाइव रिकॉर्ड कर देती हूँ, जिससे आप लोग ये समझ जाएं कि मैं trade देखती कैसे हूँ और लेती कैसे हूँ। तो चलिए लाइव रिकॉर्डिंग देखते हैं इसकी। थोड़ा नीचे आ रहा है, कोई नहीं, स्टॉप लॉस प्लेस में है, फिर किस बात का डर। कम प्रॉफिट आएगा, 200 की जगह 150 में जाएगा। ये जो एसटी लगा रही है सेवन बाई टू, मैंने आपको सिखाया है ये भी एक वीडियो में, इंट्राडे ऑप्शंस कैसे मैं trade करती हूँ। तो अभी जब मैं trade कर रही हूँ तो मैंने कहा पूरा सिनेरियो आपको साथ-साथ में दिखा दूँ। देखिए हाई क्रॉस करने की तैयारी में पिछले कैंडल का फिर से अलर्ट बच सकता है जो डाला था। मज़ा आता है LIVE market में ये सब देखना, और कभी-कभी जब अपने फेवर में चलता है तो और भी मज़ा आता है। मैं कंटिन्यू अलर्ट्स डालते रहती हूँ जिससे मुझे बार-बार भाव देखना ना पड़े। जब भी वो रेट आ जाए वो बच जाएगा और मुझे समझ में आ जाएगा।
थोड़ा परेशान कर रहा है यहाँ पे, तो, तो मार्केट का काम ही है। प्राइस अभी तक ऊपर जा रही है, कंटिन्यू। देखिए आज का डे हाई ब्रेक हो गया, अलर्ट बजने ही वाला है। ये बज गया अलर्ट 22059। भाई बीच बीच में बंद करना पड़ता है, मेरा भी काम चल रहा है, कंटिन्यू साढ़े तीन तक नहीं रख सकती, अभी डेढ़ बजने वाला है। अब ये जो ओपन हाई दिख रहा है ये मेरा नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, तो वहां पर अलर्ट ऐड कर देते हैं। प्रीमियम 198। अब मैं अपना स्टॉप लॉस जो है वो इसके नीचे अराउंड अबाउट 160 पर लेके आ जाती हूँ। ये देखिए हाउ ब्यूटीफुल, कैनस तो बजते ही रहेंगे जैसे जैसे ट्रेड आएगा। 219, क्या कहते हो? अब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस 175 कर दिया मैंने। वाई इसी के ये देखिए थोड़ा सा रखें 221, क्या मूवमेंट है। 223 रफली। हाई देखिए, हाई पे नजर रखिए 224। और लेफ्ट हैंड साइड में जो फर्स्ट वाला है वो स्पॉट चल रहा है, दोनों फाइव फाइव मिनट्स है, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम पे चला रही हूँ। ऑप्शंस है तो मूवमेंट तो उसी के हिसाब से चलेगा ना। इंट्राडे मैंने ऑलरेडी ये course किया है, इसका वीडियो रखा हुआ है। आप लोग को पसंद आए तो इसे लाइक और कमेंट जरूर करिएगा, तो मैं इसका और भी एडवांस वर्जन बनाऊंगी, ऐसे बहुत सारे लाइव वीडियोस आपको बना के समझा दूंगी। बट बताना तो पड़ेगा आपको, नहीं तो मैं आपकी भाषा कैसे समझूंगी कि आप मुझसे क्या कहना चाहते हो और कैसा मूव कर रहा है ये। Just hammer at support with a follow up of RSI above 30 in demand zone. 228, 229, 231. Wow, मन कर रहा है ना बेच दो। सिस्टम क्या बोलता है, ट्रेल। अब मैं इसका बुल कॉल स्प्रेड बनाने का मन नहीं है बिकॉज आज ये इतना भाग गया है।
ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड इसका प्रीमियम ज़्यादा नहीं है, सेवेंटी एट सेवेंटी नाइन है, so not very much interested. अगर ये कल का हाई नहीं तोड़ा तो I will not take it home. कभी ऐसा लग रहा है, कभी लग रहा है कि देखते हैं जोन के ऊपर बन दिया तो स्प्रेड बना के चली जाऊँ, देखते हैं क्या करूँ। टू थर्टी सेवन, टू थर्टी एट और ये लास्ट वाला कॉलम पुट, देखिए पुट किस तरह से गिर रहा है, कॉल किस तरह से बढ़ रहा है। टू थर्टी नाइन का हाई। सच्ची सच्ची बताना कितने लोग यहाँ तक एक सौ दस का कॉल लिया हुआ अभी तक खड़े रहेंगे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ? प्लीज मेंशन, मजा आएगा। फ्रेंड्स, trade बनाने में या trade करने में, स्टडी में जो हम स्टडी करते हैं, discipline, knowledge, no emotions, system जो बोलता है वही करना है। और क्या चाहिए? देखिए अलर्ट बजने की तैयारी है। मार्केट इतने दिन से फॉल हो रहा था, आज बाय की हिम्मत थी क्या? बिल्कुल नहीं। लेकिन सिस्टम ने क्या बोला कि we are at demand zone. Break कर दिया ना उसका हाई, अलर्ट बज गया ना। Two two one four one point nine five, दो बजे हैं। मैं ये सब टैब्स साथ में खोल के रखती हूँ, जब जो देखना हो। हाई टू फिफ्टी एट के करीब का हाई मार चुका है और मैं इसका स्टॉप लॉस अब दो सौ रुपये के आसपास ले आऊँगी, क्योंकि टू फोर्टीन सुपर ट्रेंड के हिसाब से वैल्यू वहाँ पे आती है, तो टू हंड्रेड के आसपास मतलब वन नाइन्टी सेवन मेरा ट्रेलिंग एसएल रहेगा। भाई एक सौ दस में लिया हुआ अगर सॉरी वन नाइन्टी सेवन मेरा स्टॉप लॉस रहेगा, दो सौ के आसपास का भी स्टॉप लॉस है और एक सौ दस में लिया हुआ है, अप्रॉक्सीमेटली एटी सेवन मिल रहे हैं। और क्या चाहिए? ये देखिए नीचे आ रहा है, प्रीमियम भी नीचे आया, बट स्टॉप लॉस हिट हुआ अभी तक नहीं हुआ, नहीं हुआ ना। nifty का ये जो है अप्रॉक्सीमेटली देखिए अभी जो है ना प्राइस ऑलमोस्ट तीन, ये देखिए तीन कैंडल जो है साइडवेज बन रही है। दो दिन का थीटा कौन देगा? टू थर्टी थ्री आई एग्जिट, क्यों वेट करूं? सो एग्जिट कर रही हूँ, टू थर्टी थ्री क्लोज।
सभी लोगों के रिक्वेस्ट के बाद Jyoti Mam फाइनली रेडी है to conduct a mentorship program for all the candidates who been watching and learning from her videos. ये मेंटरशिप प्रोग्राम में हम प्रॉफिट मेकिंग ट्रेडिंग सेटअप्स के बारे में डिस्कस करेंगे और उन्हें साथ ही साथ प्रैक्टिस भी करेंगे। ये एक बहुत ही डिटेल प्रोग्राम है, इसलिए आप इसके बारे में और जानने के लिए दिए गए लिंक पे जा सकते हैं और जान सकते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ कवर करेंगे। So hurry up guys before someone else grabs your seat.
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये लाइव रिकॉर्डिंग, लाइव में ट्रेड, मज़ा आया ना? तो अगर आपका लाइक और कमेंट आएगा तो जिसमें सबसे ज़्यादा लाइक होंगे उसका एडवांस वर्जन तो बनाऊंगी, और अगर इसमें ज़्यादा मिले तो इसका भी बनाऊंगी। और जैसे जैसे मौका मिलेगा मैं इसी तरह से लाइव ट्रेड्स भी रिकॉर्ड करके आपको दिखाऊंगी अलॉन्ग विथ ऑप्शंस। हमेशा स्टॉप लॉस के बिना काम मत करना, ट्रेल करना, ऐसा रिस्क लो कि आपकी पॉकेट को पता ही नहीं चला कि लॉस हुआ है, बस एकदम लिमिटेड। और स्टडी पे फोकस रखो, नॉलेज पे फोकस रखो, सिस्टम पे फोकस रखो और अपने इमोशंस पे कंट्रोल। आपने देखा मैं बिल्कुल लास्ट में जब हुआ तब मैंने कहा कि भाई दो दिन का थीटा नहीं देना है, सैटरडे संडे का क्लोज करके जाते हैं, मंडे का मंडे देखेंगे। और उसके साथ में जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट मैंने देखा वो क्या था कि कल का हाई नहीं तोड़ा था। So that was the biggest thing. और फ्रेंड्स, अभी हमने एक और चीज़ शुरू की है कि आपकी अगर जैसे कोई क्वेरी है, आपको मुझसे कुछ पूछना है, तो यहाँ पर रिप्लाई करने के बदले मैं और हमारी टीम क्या कर रहे हैं कि सारे क्वेश्चंस निकाल रहे हैं और उन पर वीडियो बना रहे हैं। पाँच पाँच छः छः क्वेश्चन ले रहे हैं, उन पर वीडियो बना रहे हैं। यहाँ पे अगर आंसर लिखूंगी या आपका रिप्लाई दूंगी तो सिर्फ आप देखेंगे, उसका वीडियो बना के डालूंगी तो बहुत सारे लोग सीखेंगे और समझेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते।